आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा दो की पाठ्य पुस्तक Rimjhim का पाठ छह। बच्चों, ये एक सुंदर कविता है और जिसका शीर्षक यानी टाइटल है Bahut Hua. बच्चों, इस कविता के कवि हैं हरीश निगम। इस कविता में कवि ने वर्षा के कारण बच्चों को होने वाली कठिनाइयों का वर्णन किया है। चलिए अब कविता पाठ यानी पोएम रेसिटेशन स्टार्ट करते हैं। बच्चों, आप भी साथ साथ रिसाइट करो, इससे आपको अच्छा लगेगा और इसका अर्थ समझने की कोशिश भी करो। Bahut Hua बादल भैया, Bahut Hua कीचड़ कीचड़ पानी पानी, या सभी को आई नानी, सारा घर दिन रात चुआ। बच्चों, यहाँ पर चुआ का अर्थ है टपकना। जब बारिश के दिनों में हमारी छत से कुछ पानी की बूंदें गिरती हैं तो उसे कहते हैं चुआ। तो यहाँ पर बच्चे बादल से कह रहे हैं, बादल भैया अब Bahut Hua, यानी बहुत बारिश हो गई है। इस बारिश से जगह जगह कीचड़ कीचड़ और पानी पानी हो गया है और सबको कठिनाई हो रही है और जिस वजह से सबको नानी याद आ गई है। तो अब बच्चे कह रहे हैं, जाए कहाँ, कहाँ पर खेले, घर में फंसे बोरियत झेले, जो पिंजरे में मौन सुआ। तो बच्चे कह रहे हैं कि अब हम कहाँ जाएं इतने पानी में, कहाँ जाकर खेलें, क्या घर में फंसकर, घर में बैठकर हम बोरियत को झेलें, जैसे कि पिंजरे में बंद तोता। सुआ का अर्थ है तोता और मौन का अर्थ है शांत। जैसे पिंजरे में जो तोता होता है वो शांत होता है ना, तो इस तरह से बच्चे जो हैं अपने आप को किससे कंपेयर कर रहे हैं, एक बंद तोते से। सूरज दादा धूप खिलाएं, ताल नदी सड़कों से जाएं, तुम भी भैया करो दुआ। अब बच्चे सूरज दादा से कह रहे हैं कि सूरज दादा अब आप धूप खिलाओ। और बच्चे अपने दोस्तों से कह रहे हैं कि अरे भैया तुम भी दुआ करो कि ये जो सड़कें ताल तलैया बन गई हैं, नदी बन गई हैं, इनसे ये ताल नदी जो है वो दूर चली जाए। तो बच्चों ये थी कविता। चलिए अब देखते हैं पाठ से संबंधित प्रश्नों के उत्तर। बरसात, बारिश कहने पर तुम्हारे मन में कौन-कौन से शब्द आते हैं, सोचो और लिखो। जब हम बारिश के बारे में सोचते हैं तो क्या होता है, पानी एक तो हमें समझ में आता है और पानी बरसने से क्या होता है, चारों तरफ हरियाली छा जाती है। तो हमें क्या-क्या याद आता है, हरे हरे पेड़ पौधे और भरे भरे ताल तलैया, पानी, कीचड़ और छाता, कागज की नाव, बरसाती आदि। बरसाती पता है आपको क्या होती है, रेनकोट।
दूसरा प्रश्न है, जब बहुत बारिश होने लगती है तब तुम कहाँ खेलती हो और कौन कौन से खेल खेलती हो? तो बच्चों, जब बारिश होती है तो कोई बाहर नहीं खेल पाता है ना, तो सब कहाँ खेलते हैं? घर के अंदर। तो इसका उत्तर होगा कि जब बहुत बारिश होने लगती है तो मैं अपने घर अपने भाई बहन के साथ खेलती हूँ। मैं अपने घर में कैरम बोर्ड, लूडो तथा लुका छिपी का खेल खेलती हूँ। अगला प्रश्न है, खूब तेज बारिश होगी तो तुम्हारे घर के आसपास कैसा दिखाई देगा? बच्चों, जब बहुत तेज बारिश होती है तो चारों तरफ क्या होता है? पानी ही पानी भर जाता है। तो घर के आसपास क्या दिखाई देगा? पानी ही पानी और कीचड़ ही कीचड़ दिखाई देगा। बारिश में कितना पानी बरसता है, वह सब पानी कहाँ कहाँ जाता होगा? तो बारिश में तो बहुत ज़्यादा पानी बरसता है और ये सब पानी कहाँ जाता है बच्चों? ये सब पानी जाता है ताल तलैयों, नदी नालों व समुद्र में। ये सब बारिश से बचने के लिए क्या करेंगे बताओ? जब बारिश होगी तो लोग क्या करेंगे? लोग अपने घरों में घुस जाएंगे और अगर उन्हें बहुत कोई ज़रूरी काम होगा तो वो छाता लेकर बाहर जाएंगे। कबूतर क्या करेंगे? कबूतर अपने घोंसलों में छिप जाएंगे और केंचुए मिट्टी में। और कुत्ता कहाँ जाएगा? कुत्ता कहीं किसी के घर के पास छत के नीचे या फिर पेड़ के नीचे चला जाएगा। और मछली, मछली को तो पानी अच्छा लगता है, तो मछली तो बारिश में मस्ती करेगी। और मोर, मोर कहाँ छिपेगा? पेड़ पर या फिर झाड़ी के नीचे। Bahut Hua. बड़े लोग ऐसा कब कहते हैं? Bahut Hua, अब चुपचाप बैठो, जब हम बहुत ज़्यादा शोर करते हैं। Bahut Hua, अब अंदर चलो, ऐसा कब कहते हैं? जब हम बहुत देर तक बाहर खेलते रहते हैं। Bahut Hua, अब सो जाओ, ऐसा कब कहते हैं? जब हम बहुत देर तक जागते रहते हैं। Bahut Hua, अब टीवी बंद करो, ऐसा कब कहते हैं? जब हम बहुत देर तक टीवी देखते रहते हैं। कविता में ऐसा क्यों कहा गया होगा? तेज बारिश होने पर सड़कें नदी बन जाती हैं। ऐसा इसलिए कहा गया होगा क्योंकि तेज बारिश होने पर सड़कों पर पानी ही पानी नजर आता है और ऐसे लगता है कि जैसे नदी हो। सब और कीचड़ होने पर नानी याद आती है, ऐसा क्यों कहा गया है? जब पानी पानी हो जाता है तो हम कहीं नहीं जा पाते हैं, तो बड़ा मुश्किल लगता है, तो ऐसा होने पर नानी याद आ जाती है। अब नहीं बरसूंगा। एक दिन बादल ने सोचा, मैं अब कभी नहीं बरसूंगा। जब मैं बरसता हूँ तब भी लोग मेरी बुराई करते हैं, जब नहीं बरसता हूँ तब भी मेरी बुराई करते हैं। आज से बरसना बिल्कुल बंद। फिर क्या हुआ होगा? कहानी को आगे बढ़ाओ। तो दोस्तों, बच्चों, ये कहानी आपको खुद आगे बढ़ानी है, ठीक है।
अगला प्रश्न है, एक चित्र कई काम। आप ऊपर कविता में जो चित्र दिया गया है उसे आप ध्यान से देखेंगे और उसमें कौन क्या कर रहा है ये आपको खुद ही भरना है। तो बच्चों ये थे इस पार्ट के प्रश्नों के उत्तर। Thanks for watching this video and don't forget to subscribe my YouTube channel for watching new videos.